नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय बैठक के बाद जो जानकारी निकल के सामने आ रही है उसके मुताबिक राज्य में जो है छः जनवरी से लेकर के 21 जनवरी के बीच नाइट कर्फ्यू के साथ साथ कई चीज़ों के बंद करने का फैसला लिया गया है। हालांकि इसका आधिकारिक ऐलान बुधवार को होना है। आपको बता दें कि CM Nitish kumar की अगुवाई में जो क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप है उसकी बैठक हुई और उस बैठक में तमाम पहलुओं पर बातचीत हुई, तमाम जिलों से फीडबैक लिया गया और जिस तरीके से लगातार संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं उन तमाम चीज़ों के बाद जो है अब सरकार ने इस बात का फैसला लिया है कि अब छः जो जनवरी है उसके मध्य रात्रि से यानी कि पाँच जनवरी के रात बारह बजे के बाद से लेकर के 21 जनवरी तक जो है ये तमाम तरह की पाबंदियां होंगी, जिसमें मॉल, जिम जैसी जगहें, पार्क्स वगैरह बंद किए जाएंगे। तो दूसरी तरफ जो है बिहार के जो स्कूल हैं उनमें क्योंकि अभी विंटर वेकेशन चल रहे हैं कोल्ड डे की वजह से, लेकिन उसको बढ़ाया जाएगा। क्लास आठ जो आठवीं तक की कक्षाएं हैं उनको जो है 21 जनवरी तक के लिए बंद रखा जा सकता है। इसके साथ ही साथ जानकारी ये भी निकल के सामने आ रही है कि राज्य सरकार जो है वो पचास फीसदी जो क्षमता है उसके अनुरूप जो लोगों को एक तरीके से कहें कि वो जो सीनियर स्टूडेंट्स है क्लास एट से लेकर ट्वेल्थ और कॉलेज वाले स्टूडेंट्स, उनको फिफ्टी परसेंट अटेंडेंस के हिसाब से आने की अनुमति मिल सकती है। तो ये बड़ी खबर आ रही है। मास्क को कंपलसरी किया जा सकता है, दुकानों के खुलने का वक्त भी बदल सकता है। ये तमाम तरह की जानकारी निकल के सामने आ रही है। CM Nitish kumar की तरफ से आज जो है इसको लेकर के कुछ स्तरीय बैठक बुलाई गई थी। राज्य में बीते एक हफ्ते में संक्रमण के मामले जो हैं पचास से बढ़कर के बाईस सौ के करीब चले गए हैं और एक्टिव मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। और ऐसे में इन तमाम खबरों के बीच में राज्य सरकार ने ये एक तरीके से कहें कि बड़ा मन बना लिया है। आ, सूत्रों के हवाले से पूरी बड़ी खबर है कि बिहार में लागू होगा नाइट कर्फ्यू रात दस बजे से लेकर सुबह के छह बजे तक, यानी कि इस बीच में किसी के निकलने पर पूरी तरीके से रोक होगी। जबकि इसके साथ साथ छह जनवरी से इक्कीस जनवरी तक जो है वो नाइट कर्फ्यू लागू होगा। जिम, मॉल, पार्क ऐसे जो महत्वपूर्ण जगह हैं वो बंद हो सकती हैं। धार्मिक स्थल को भी बंद करने पर सरकार फैसला कर सकती है। तो बड़ी खबर है बिहार से, जहां पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय बैठक और इस बैठक में तमाम विभागों के अधिकारी जो कि क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप में शामिल हैं, उन तमाम लोगों वो तमाम लोग इसमें शामिल हुए और उनके साथ साथ जो स्वास्थ्य विभाग ने जो आंकड़े या फिर जो रिपोर्ट तैयार की थी जिसका हवाला लगातार मुख्यमंत्री देते रहे हैं, उन तमाम खबरों के उन तमाम चीज़ों के बीच में अब ये निकल के सामने आ रहा है कि इसी के आधार पर जो है सरकार ने इस बात का फैसला लिया। हालांकि राज्य में सरकार ये मान के चल रही है कि संक्रमण बहुत तेजी से फैल रहा है, लेकिन अभी भी उतनी घबराने वाली बात नहीं, लेकिन एहतियातन ये तमाम तरह के कदम भीड़ को कम करने के लिए उठाए जा सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जैसे ही अपडेट होगी कि क्या फैसला हुआ है और आधिकारिक तौर पर सरकार ने क्या जो है अधिसूचना जारी की है, तुरंत लेकर हाजिर होंगे। देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।